साथियों नमस्कार। जैसा कि आप सभी को मालूम है कि बिहार बोर्ड द्वारा bihar tet 2017 लिया गया था, जिसमें कुल मिलाकर के दोनों पेपर में सभी सब्जेक्ट में उनसठ प्रश्न गलत थे। उसके बाद धरना प्रदर्शन आंदोलन हुए। बोर्ड ने दो दो बार स्क्रूटनी के लिए आवेदन मांगा। पहली बार में बावन हज़ार और दूसरी बार में बत्तीस हज़ार अभ्यर्थियों ने आवेदन किया। तत्पश्चात सुधार करके आंसर की जारी किया गया, जिसमें भी त्रुटियाँ थी। और ये सब प्रक्रिया पूरी करने के बाद 6 मार्च 2018 को रिजल्ट जारी कर दिया गया, जिसमें इनवैलिड का रिजल्ट जारी नहीं किया गया। कुछ ऐसे प्रश्न हैं जिसके दोनों आंसर सही हैं, जिसमें कुछ ही प्रश्न के दोनों आंसर सही माने हैं बोर्ड ने, लेकिन अभी भी कुछ प्रश्न ऐसे हैं जिसके दो आंसर सही हैं लेकिन उसको बोर्ड ने नहीं माना है। कुछ प्रश्न ऐसे हैं जिसके आंसर गलत है और उसी के आधार पर रिजल्ट जारी कर दिया गया है, और कुछ के प्रश्न ही गलत है। जैसे कहा कि भाषा कैसन वस्तु होला, यह भोजपुरी भाषा की में प्रश्न पूछा गया था। अब भाषा कोई वस्तु नहीं होती है। इस तरह जो क्वेश्चन पूछे गए थे और जो अभी भी गलत हैं, इन सबको लेकर के पटना हाई कोर्ट में न्यायिक टीईटी संघ ने दो दो केस दर्ज कराया। उनमें बहस की प्रक्रिया समाप्त होने के बाद पिछले 12 सितंबर को फैसला रिजर्व रख लिया गया था और अभी तक रिजल्ट जारी, अभी तक जजमेंट नहीं दिया गया है। हालांकि मैं मोहित शाह के यहाँ, मोहित शाह के कोर्ट में गया था वहाँ, तो मालूम हुआ कि वो फाइल ले गए हैं जजमेंट लिखने के लिए। लेकिन वहाँ एक बात और पता चली कि मोहित शाह के यहाँ जो केस सुना जाता है उसमें लेट लतीफ़ जजमेंट आते हैं। एक व्यक्ति मुझे मिले वहाँ पे जिनका चौदह महीने बाद जजमेंट आया है। तो बाकी सारे जजमेंट की भी उनके द्वारा जो केस सुना जाता है उनका वही हाल है, कब जजमेंट आएगा ये कोई निश्चित नहीं होता है। और उनके यहाँ ढेरों ऐसी फाइल पड़ी है जिनका जजमेंट अभी तक लिखा नहीं गया है। अभी जो bihar tet हुआ था उसमें उससे संबंधित जो गलत प्रश्न पूछे गए थे, इन सबको लेकर के और सारे केस दर्ज किए गए थे पटना हाई कोर्ट में। उसमें कुछ एक जो केस है जिनकी सुनवाई 8 जुलाई को होनी थी, 8 जुलाई को नहीं हुई लिस्टिंग पे पीछे आने के कारण। फिर 9 जुलाई को डेट पड़ा, उसमें भी लिस्टिंग पीछे होने के कारण नहीं हो पाया। 10 जुलाई को 90 लिस्टिंग पे था, लेकिन फर्स्ट हाफ में ही अनिल उपाध्याय ने केस सुना, सेकेंड हाफ में बैठे ही नहीं।
इसके बाद पिछले दो दिन यानी गुरुवार को और आज शुक्रवार को लिस्टिंग पे केस है ही नहीं। अब क्या कारण है पता नहीं चल पा रहा है, जबकि अनिल उपाध्याय कल भी बैठे हैं, गुरुवार को भी बैठे हैं और आज शुक्रवार को भी उनके बैठने की संभावना है। तो आखिर बिहार टीईटी से संबंधित केस है, इनको क्यों टाला जा रहा है, जबकि बिहार सरकार ने बहाली के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया, जारी कर दिया है। इसीलिए कि अब आगे का रास्ता क्या होगा, हमने वकील से भी सलाह लिया है, उन्होंने उन्होंने तीन रास्ते बताए हैं। और साथियों मैं आपको बता दूं कि किसी भी केस में जजमेंट नहीं आने जा रहा है, जब तक हम लोग नहीं लगेंगे तब तक कुछ नहीं होगा। आप लोग आसानी से सब कुछ चाहते हैं, व्हाट्सएप पे जानकारी चाहते हैं, फेसबुक पे चाह-, चाहते हैं और यूट्यूब पे चाहते हैं और कॉल करके पूछ लेते हैं, घर में बैठे रहते हैं। और हर लोग अपना अपना कुनबा बनाए हुए हैं, दस लड़का उधर, बीस लड़का उधर, पच्चीस लड़का उधर, कोई कहता है कि नहीं हमारा केस अलग है, उसका केस अलग है, उसका केस अलग है। तो इस तरह से कुछ नहीं होना जाना है। मैं पहले भी बता चुका हूं कि न्यायिक टीईटी संघ के केस में जो फैसला आएगा वो बहुत बड़ा मील का पत्थर साबित होगा और उससे हर केस पे इफेक्ट पड़ेगा। इसका जिक्र अनिल उपाध्याय भी पिछले बहस में यानी कि 25 जून के बहस में जिक्र कर चुके हैं कि जो जजमेंट मोहित शाह के यहाँ रिजर्व है, बहस हो चुकी है, उसी के आने के बाद ही कुछ दूसरा जजमेंट दिया जाएगा, नहीं तो दो तरह के जजमेंट हो जाएंगे एक ही तरह के केस में। एक ही तरह के केस का मतलब जो bihar tet 2017 से संबंधित केस है, इसलिए उस केस का जजमेंट आना ज़रूरी है। ये भी उम्मीद थी कि उन्होंने कहा था कि आठ तक जजमेंट नहीं आता है तो फिर आगे अगले बहस में देखेंगे, लेकिन आठ के बाद बहस ही नहीं हो पाई है। इन सब को देखते हुए न्यायिक टीईटी संघ ने अगले चौदह जुलाई यानी अगले रविवार को सुबह दस बजे मीटिंग बुलाई है, जिसमें जो भी साथी फेल हैं एक नंबर दो नंबर से, इनको खास करके मैं इंडिकेट कर रहा हूं कि इनकी मैं हंड्रेड परसेंट कह रहा हूं इनके पास होने की संभावना है, हंड्रेड परसेंट कह रहा हूं। अगर बोर्ड ने मान लिया कट ऑफ पाँच परसेंट कम करने की बात, तो जो सात नंबर तक फेल हैं वो भी पास करेंगे, क्योंकि उसमें पाँच परसेंट कट ऑफ करने कम करने की बात है। इनवैलिड का रिजल्ट जारी करने की भी मुद्दा है और उसमें भी जोरदार बहस किया है वाई बी गिरी ने। इसलिए जो भी साथी एक नंबर दो नंबर से फेल हैं, या यूँ कहूँ कि सात नंबर तक फेल हैं, जो साथी जिनका मार्क्स क्वालिफाइंग परसेंटेज से ज़्यादा है और इनका रिजल्ट पेंडिंग कर दिया गया है, इनवैलिड में रख दिया गया है, उन सभी साथी से मैं खास कर अपील कर रहा हूँ, चाहे किसी भी केस में हो, आप कहीं भी हो, चौदह जुलाई को जो मीटिंग बुलाई गई है उसमें आप लोग आए। एक केस में फैसला आ गया, यूँ समझ लीजिए पूरा रिजल्ट चेंज होगा और सभी को फायदा मिलेगा। और हर कोई इस चालाकी में है कि हमारे जाने से नहीं होगा, वो लोग तो कर ही लेंगे, हम नहीं जाएंगे तो क्या होगा। तो इस तरह से नहीं होता है। एक एक आदमी अगर यही सोचेगा तो ना कोई मीटिंग में आएगा, ना यूनिटी बनेगी, ना केस लड़ा जाएगा। केस लड़ना हाई कोर्ट में आसान नहीं होता है। शुरू शुरू में लोगों में जोश था, जुनून था, आए, केस दर्ज हो गया, यहाँ तक कि तीन महीने में रिजर्व भी हो गया था फैसला, वहाँ तक सब कुछ ठीक था। लेकिन जैसे जैसे सीटेट आए, सीटेट में कुछ लोग पास कर गए, लोग का जोश भी ठंडा पड़ता गया क्योंकि मामला ज़्यादा खिंच गया, इसलिए लोग ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं ले रहे हैं। अगर ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं ले रहे हैं तो फिर जो परिस्थितियां बनेगी, जो लोग आएंगे उस तरह से केस को आगे बढ़ाया जाएगा। लेकिन फिर भी आपके भविष्य का सवाल है। और नोटिफिकेशन में जो सीटेट पास कर गए हैं साथी, उनको कहना चाह रहा हूं कि नोटिफिकेशन में सीटेट की बहाली का कहीं जिक्र नहीं है। जरा आप लोग पढ़ लीजिएगा नोटिफिकेशन। अगर उस दिन आवेदन नहीं लेता है कोई भी, जो संस्था बनाई गई है जो आवेदन लेगी और बहाली की प्रक्रिया करेगी, चाहे मुखिया जी के द्वारा हो, चाहे नगर निकाय में हो, चाहे जिला परिषद में हो, अगर ये सब आवेदन नहीं ले लेगा आपका सीटेट पास वालों का, तो इसमें कोई गलती नहीं होगी उनकी, क्योंकि नोटिफिकेशन में सीटेट का कोई जिक्र ही नहीं है। और दूसरी चीज़ें, मान लिया आवेदन ले भी लिया, तो जो आपसे नीचे रहेंगे BTET पास वाले, वो उनका बहाली नहीं होगा और सीटेट का कर दिया जाएगा तो वो सीधा हाई कोर्ट चले जाएंगे। हाई कोर्ट में इसलिए कह रहा हूं, उनका अधिकार है। नोटिफिकेशन में जब सीटेट के बारे में कोई चर्चा ही नहीं है तो सीटेट की बहाली कैसे करेंगे, उनका एप्लीकेशन किस आधार पर लेंगे। हाँ, अभी वक्त है, अगर सरकार नोटिफिकेशन बदल दे, सीटेट के बारे में इंक्लूड करके नोटिफिकेशन जारी करे, तब कुछ संभव है। इसलिए जो भी साथी सीटेट पास है और इस मुगालते में है कि मैं तो पास कर गया हूँ, बहाली की प्रक्रिया निकलेगी तो आवेदन करेंगे, हमारी ज्वाइनिंग हो जाएगी, उन सबको कह रहा हूँ कि अगर BTET आपका एक दो नंबर से छूटा हुआ है या इनवैलिड में रिजल्ट है तो आप लोग आए पटना चौदह को। अगर सीटेट पास भी है और BTET में पास कर जाती है तो कोई दिक्कत थोड़ी ना है, कोई नुकसान थोड़ी ना हो जाएगा आप लोग को।
और कुछ करना थोड़ी है, आप लोग को आना है, एक विचार विमर्श करना है। संभावना बनी तो आगे की प्रक्रिया करेंगे, जो कि रिजल्ट लाया जा सकता है और रिजल्ट आएगा। आप लोग तैयार होंगे तो मैं फिर कह रहा हूँ, हजारों अभ्यर्थी पास होंगे, कोई रोक नहीं सकता है। सिर्फ ये गलत जज के यहाँ हम लोग का केस ट्रांसफर हो गया है। अगर अनिल उपाध्याय के हमारा केस रहता तो अब, अब तक जजमेंट आ चुका होता, जबकि पहला बहस अनिल उपाध्याय सुन चुके थे, उसके बाद हमारे केस को ट्रांसफर कर दिया गया था मोहित शाह के यहाँ। इसलिए अब रास्ता बनता है, केस ट्रांसफर हो करके फिर से अनिल उपाध्याय के यहाँ जा सकता है और मात्र 15 से 20 दिन में बहस की प्रक्रिया पूरी होकर के और जजमेंट भी आ सकता है। और तब तक के लिए बहाली की प्रक्रिया पे स्टे भी लग सकता है। इसके रास्ते हैं, वकील ने बताए हैं, वाई बी गिरी ने, लेकिन आप लोग आएंगे तब, क्योंकि जो लोग कुछ नंबरों से फेल हैं या क्वालिफाइंग मार्क्स ला चुके हैं, उनका रिजल्ट इनवैलिड में है, वो लोग नहीं चाहेंगे तो अशोक क्रान्ति को कोई नौकरी नहीं लेना है, सिर्फ आपके लिए वो लड़ाई लड़ रहा है, तो आपके दम पे लड़ेंगे ना, आप सक्रिय होंगे तब ना। और आज तक जो मैंने किया है या जैसे लड़ाई लड़ी है, एक एक चीज़ का हिसाब रखता हूँ डेट बाय डेट कि हमने क्या क्या किया, किस दिन गया। बहुत लोगों ने सवाल उठाया कि अशोक क्रान्ति ने पैसे ठग लिए। एक एक पैसे का हिसाब देंगे, जो लेना चाहे सो, जो केस में शामिल है वो साथी। मजाक है क्या हाई कोर्ट में केस लड़ना? कोई लड़ा है क्या? जाके बात करके देखिए, कैसे कहेगा वाई बी गिरी कि एक लाख चालीस हज़ार पर बहस का वो फीस मांगते हैं। आसान नहीं है हाई कोर्ट में केस लड़ना। और हमारे केस में तो एक दिन में तीन तीन बहस हुए हैं, और पहले भी बता चुका हूं कि उन तीन बहस के लिए हमने चार साढ़े चार लाख रुपया एक दिन में पे किया है। ये मजाक नहीं था कोई, और कोई भी पता कर सकता है जा करके वाई बी गिरी के यहाँ। लोग सवाल उठाते थे अशोक क्रान्ति पे कि ये कर लिया वो कर लिया। जो लोग सवाल उठाते थे खुद देखें कि खुद ने क्या किया उन लोगों के लिए। हमने तो लड़ा तो आठ हज़ार तीन सौ उनचास अभ्यर्थियों जिनको मैं जानता तक नहीं हूँ, जो फेल थे उनको पास कराया, और अभी भी लगा हुआ हूँ। यूट्यूब वीडियो इसलिए जारी कर रहा हूँ कि लोग अगर आएंगे, लोग अगर जुट गए तो लड़ाई मजबूती से फिर पंद्रह से बीस दिनों में लड़ के रिजल्ट ला दूंगा मैं। ये मैं जानता हूं कि लोग खड़े होंगे लड़ने वाले तभी ना। अकेले मैं लड़ूं, किसके लिए लड़ूं? केस तो है, सब कुछ है, लेकिन आप लोग के ताकत और सहयोग की ज़रूरत है। इसलिए मैं अपील कर रहा हूं कि अगले 14 जुलाई रविवार को आप लोग सुबह 10 बजे, चाहे बारिश हो चाहे आंधी पानी हो, आप लोग ज़रूर आए। मैं इसलिए कह रहा हूं कि आसानी का रास्ता अख्तियार करते हैं। बहुत लोग कहें कि नहीं मौसा की शादी में जाना है, मौसी की शादी में जाना है, मामू का तबीयत ख़राब हो गया था, चचा का तबीयत ख़राब हो गया था इसलिए नहीं आए। वो सब नहीं होता है। नौकरी नौकरी होती है, जीवन का सवाल है। बहाली की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है, नोटिफिकेशन आ गया है। इन एक महीने में सब कुछ हो गया तो शायद जीवन आपका सफल हो जाएगा, नौकरी मिल गया तो। और ख़ासकर पेपर वन में जो पास करेंगे उनका बहाली तो हंड्रेड परसेंट श्योर है, इसीलिए कि पेपर वन में मात्र नौ हज़ार अभ्यर्थी अभी तक पास है, मात्र नौ हज़ार, जबकि सीटें खाली हैं लाखों में। इसलिए सब बहाने छोड़िए और चौदह को रविवार को आप लोग आइए। खास करके फिर अपील कर रहा हूँ, जो एक नंबर या दो नंबर से फेल हैं या वे अभ्यर्थी जो क्वालिफाइंग परसेंटेज से ज़्यादा मार्क्स ला चुके हैं और उनका रिजल्ट इनवैलिड कर दिया गया है, पेंडिंग में है, वो सभी अभ्यर्थी चौदह जुलाई रविवार को सुबह दस बजे पटना के गांधी मैदान बड़ी गांधी मूर्ति के पास पहुंचे और किसी भी केस में शामिल हो, किसी भी का मतलब कोई भी केस हो, जितने bihar tet 2017 से संबंधित हाई कोर्ट में चल रहे हैं, कोई भी केस में आप शामिल हो या शामिल नहीं हो, बाद में आपको सूचना मिली जिस कारण आप केस में शामिल नहीं हुए, वे सभी अभ्यर्थियों से फिर से अपील कर रहा हूं, ये आखिरी मौका है और एक महीने के अंदर सारा खेल होना है ये। इसलिए आप लोग 14 जुलाई सुबह 10 बजे अगले रविवार को यानी परसों पटना गांधी मैदान गांधी मूर्ति के पास पहुंचे। धन्यवाद। मैं अशोक क्रांति।